नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। अगर रफ्तार की बात किया जाए तो रफ्तार अगर किसी को सीखनी है तो बिहार सरकार से सीखे, नीतीश कुमार जी से सीखे कि रफ्तार क्या होती है। अभी एक वैकेंसी का पूरी तरह से अगर हम बात करें, with in three to four month में पूरी वैकेंसी को फाइनल करके रिजल्ट करके अपॉइंट कर दिया गया टीचरों को, और उसके बाद से ये सेकेंड फेज बिहार में टीचर भर्ती आ चुकी है और इसके Form कब से भरे जाएंगे, क्या एलिजिबिलिटी है, क्वालिफिकेशन क्या है, डिटेल क्या रहेगा, कौन-कौन से लोग Form भर सकते हैं, उसके बारे में मैं अलग से एक वीडियो लेकर आऊंगा। जो छह से आठ वाले क्या क्वालिफिकेशन रखना है, ग्यारह बारह नौ दस के लिए क्या होना चाहिए। अभी इससे पहले उन्होंने एस्टेट इसीलिए करा लिया क्योंकि उनको सेकंड फेज की भर्ती करानी थी, ठीक है। तो एस्टेट में भी अच्छा खासा रिजल्ट आया है, पचासी से ऊपर परसेंट बच्चे जो हैं पास हुए थे। तो एक बहुत बड़ी खुशखबरी है सभी के लिए जो बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं। तो सेकेंड फेज की भर्ती आपकी आ चुकी है, इसके जो Form है यहां पर देखिए। और हमारे यहां अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश में तो एक कछुए की चाल से चीजें चलती हैं। उत्तर यूपी ट्रिपल एस सी है तो कछुओं के चाल से भी धीमे गति से चलता है। बाकी शिक्षा आयोग एक बार चला था फिर ठप हो जाता है, फिर क्या हो जाता है पता नहीं, अभी तक उसमें कोई गठन हुआ क्या हुआ, आगे प्रोसीज क्या होगा, कभी शिक्षक भर्ती आएगी कि नहीं आएगी, उस पर भी आपके जो शिक्षा मंत्री साहब जी हैं वो कहते हैं कि अब हमें जरूरत नहीं है टीचरों की, ठीक है, ये ध्यान रखिए। अब बिहार में देखिए भाई, देखिए आप लोगों को अगर टीचर बनना है तो कहीं का वेट मत करिए, बहुत ही कम समय में आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगा, वो है बिहार। तो यहां पर शिक्षक के अंतर्गत प्रधानाध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा में संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि मध्य विद्यालय वर्ग छह से आठ, माध्यमिक वर्ग छह से दस, नौ से दस और एवं उच्च माध्यमिक वर्ग ग्यारह से बारह तथा पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षा प्रशिक्षित माध्यमिक शिक्षक स्नातक प्रशिक्षित एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक स्नातकोत्तर प्रशिक्षित प्रधान अध्यापक से संबंधित ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया दिनांक तीन ग्यारह दो हजार तेईस, मतलब तीन नवंबर से आपके Form छह से आठ, नौ से दस और ग्यारह बारह के टीचर के खुल जाएंगे। ये कब तक चलेगा? चौदह ग्यारह, मतलब बहुत ही कम समय, मुश्किल से चौदह, मतलब यहां पर आपको समय जो दिया जाएगा वो चौदह, तीन ग्यारह से चौदह ग्यारह का समय है, आपको प्रक्रिया ये चालू होगी तक संभावित है। और यहां पर यह भी बोल दिया गया कि उक्त परीक्षा का आयोजन सात बारह से लेकर दस बारह के बीच में करा लिया जाएगा। मतलब ओवरऑल आपको एक महीने का भी समय नहीं मिल रहा है। तीन तारीख से Form स्टार्ट है और सात दिसंबर को आपको एग्जाम देना है। तो Form भरने के ही लिए बहुत कम समय दिया है, चौदह में से आप तीन माइनस कर दो, ग्यारह दिन का समय आपके पास है Form भरने का। और उसके बाद से सिर्फ मात्र एक महीना से भी कम समय आपको मिलेगा, मतलब ऑलमोस्ट एक महीना आपको एक महीना में एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। बाकी कौन कौन से लोग Form भर सकते हैं, छह से आठ के लिए, नौ से दस और ग्यारह बारह के लिए क्या क्या सब्जेक्ट पर आपकी भर्ती आएगी और उसके लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या चाहिए, उसके लिए मैं एक अलग से डिटेल वीडियो बनाऊंगा। अभी आप सभी लोग जो चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। टीम Pariksha Plus जो भी संभव प्रयास होगा बिहार टीचर भर्ती के लिए इस एक महीने के लिए हम पूरी जी जान लगा देंगे आपको उस कंटेंट देने के लिए कि कैसे एक महीने में आपको क्या एक बोला जाए डिटेल में पूरा, तो एक देखो समय ही नहीं दिया कि आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाए, आपको एक क्रक्स के Form में क्या उपलब्ध करा दिया जाए ताकि आपकी भी तैयारी सही रूप से हो सके। ठीक है, तो बाकी चीजें डिटेल में जल्द ही लेकर आऊंगा। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।